पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस आदि वस्तुओं की बेतहाशा बढ़ती कीमतों को लेकर संविधान चौक में किसान सभा, आईटेक और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के संयुक्त तत्वावधान में कार्यकर्ताओं ने केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। इस मौके पर तमाम पदाधिकारी और कार्यकर्ता बड़ी संख्या में मौजूद थे। आए दिन बढ़ते महंगाई के बोझ तले लोग जमींदोज हो रहे हैं। पेट्रोल हो, डीजल हो या हो फिर या फिर रसोई के गैस के साथ साथ खान पान की अन्य वस्तुएं हो, सभी की कीमतों में बेतहाशा वृद्धि की गई है, जिससे देश की जनता इस महंगाई से तिल तिल मरी है। लेकिन अफसोस, केंद्र के मोदी सरकार का इस ओर कतई ध्यान नहीं है। कहीं ना कहीं ये मोदी सरकार की नाकामयाबी है, जिससे बेतहाशा महंगाई बढ़ रही है। लोगों में इस सरकार के खिलाफ जमकर आक्रोश है। इस बात को लेकर शहर के संविधान चौक में विधानसभा, आईटेक और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की ओर से केंद्र सरकार के खिलाफ जाकर नारेबाजी करते हुए विरोध प्रदर्शन किया गया। इस मौके पर कॉमरेड अरुण वनकर इन्होंने बीसीएन समक्ष जानकारी दी।
सात महीने होने के बाद आज पूरे देश में यह आंदोलन का आह्वान किया है और पूरे देश में हो रहा है कि पेट्रोल, गैस और डीजल के दाम आधे करो। आदेश दे रहे किसान सरकार को कि बहुत होगी तुम्हारी महंगाई, पेट्रोल, गैस, डीजल के दाम आधे करो और तीन काले कृषि कानून को निरस्त किया जाए। तथा तीसरी मांग यह है कि जो खेती का माल उपज होती है उसको एमएसपी भाव की गारंटी का कानून बनाया जाए। ये तीन मांगों को लेकर देशव्यापी आंदोलन हो रहा है। nagpur में हम भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, महाराष्ट्र राज्य किसान सभा तथा All India Trade Union Congress की ओर से यह प्रदर्शन कर रहे हैं और सरकार को आगाह कर रहे हैं। आज nagpur से बड़ी मात्रा में किसान दोपहर के तेलंगाना एक्सप्रेस से दिल्ली की ओर कुछ भी कर रहे हैं।
आखिरकार कब इस बढ़ती महंगाई से लोगों को निजात मिलेगी, इस और जनता की निगाहें लगी हुई है। संविधान चौक से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ संजय मिरे, INBCN NEWS, nagpur.